से वी सब नबलों के बार में जो आपने सब्माइंट की मोश्ट पॉपलर और मोश्ट इमंडिंग एस वी कार है इस कार में आपको वह फीचर का पुरा भंडार मिलने वाला है उसका रिजन इसका टॉव देख रहे एक सेवन लग्सरी पैक एडिस लग्जरी पैक के साथ बढ साथ डीजल पैट्रोल दोन अप्शिन मिल जाते हैं इस कार में वेरेंट्स आपको बेस मिलेगा में एक सब्सक्राइब को महिंद्रा का लोगो एंड ग्रिल यहां पर रहती ग्लॉसी ब्लाप फिनिश में काफी प्यारी सिल्वर इंसर्ट यहां फ्रंड में आपको कैमरा मि इस मिलना है है लाइन की बात कर ले तो यहां पर इसके फॉग लाइम्स और ग्लासी ब्लाक फिनिश में इसकी लोग गिरिल रहेगी पर इसकी प्लेट नीची के तरफ बढ़ते हैं तो यहां पर इंजिन काड वगरा वही पूरा कवार इसका एंजन और इस एक जाएथ ग्र इसका टोइंग को आप्शन तो यह दिसकी पूरी फ्रेंट प्रफाइल एंड जब तो आते हैं थोड़ा सा उपर की साइड तो यहां पर आपको इसके रेंस सेंसिंग वाइपर की प्लेसमेंट और और अटोमेडिक हैडलाइन से इसके यह जैंगे कार के साइड प्रफाइल इंजन आप्शन का एंड यहां पर आगे की तरफ बढ़ेंगे तो आपको मिलते से में अठारंच के इसके अलॉइविल्स इस्टाइल का फीचर से रखा गया है निवाला है पर महिंद्रा का लोगो है में इस से इंट्रेद्यूस किया गया है आपको बेसी वरेंट से देख इंट्रेशन फ्रेंट में उपर आएंगे तो यहां पर देखेंगे फुल साइच किया है यहां पर आपको संडूरूप देखने को मिल जाएगी एंड यहां पर यह वली पिलर्स रखेंगे पूरे ग्लाउसी ब्लैक निश में हैडएस काफी यूनिक आपको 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 इसी कार से काफी बड़े से इंट्रिद्यूस किये गए और यहां से खोलते इसको दिखाते एक बार इसका पूरा डैसपोर्ट डैसपोर्ट भी पुरा आपको लग्शरी प्रीम फिल देने वाले जब आप इस कार के अंदर बैठेंगे तो अब अंदर चलेंगे तो डीटे इस कार में और इसका साथ बात करेंगे अपको सारे फिचेस मिल जाते हैं इस कार में यहां पर आएंगे तो फ्यूल का फिलर और यह वन टच में ओपन हो जाएगा अब चलेंगे यहां पर इसकी बागल में देखने को मिल जाता है और अभी चलेंगे यहां पर इड्रोनिक्स की बैजिंग रहती है यहां पर ग्लास पैनल वाला एरिया हैंडे स्वगरा देख रहें कितने प्यारी से लग रहें तो बाते इसके बैक प्रफाइल के तरप यह यहां पर देखते क्या को दिया गया है यह बहुत इसकी बैक प्रफाइल इंडेटर से वगर आपको फ्लोटिंग वाले मिलेंगे एंड लेडी बैक लैक्लेट्स वगरा बिलिंक करने कितनी प्यारी सी लग नहीं यहां पर आएंगे तो नया वाला महिंद्रा का लोगो यहा यहां पर आते तो आपको LED बैक्लेट्स मिलने वाली है विट फ्लोटिंग 10 इंडिकेटर के साथ जो देखने में काफी बड़े से लगते जब आन होंगे नीचे आएंगे तो यहां पर आपको मिल जाते इसके पार्किंग सेंसर यहां पर रिवर्स पार्किंग सेंसर यहां यहां पर इसके रिफ्लेक्टर्स और यहां पर लगाड़ विगर है असेजरी का पार्ट है नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो यहां पर इसका पूरा रियर सास्पंसन सेटप यहां पर इस पिर विल देखेंगे नीचे कि तरफ आपको दिख जाएगा और राट साड़ पाइ यहां पर देखेंगे सब मैटिंग वगरा असेजरी से यहां पर रख रखी नहीं इसको निकालना पॉसिबल नेता है इसको नहीं खोली एंड यहां पर आते तो देखेंगे इसी वेंट्स वगरा दिये गए इधर भी वही तो यह काफी बढ़े चिजे थर्ड रोग लिए पूरा ध्यार में रखा गया है और बीट वेगरा और बीट बढ़े से यहां पर देखने को मिल जाता है तो अगर आप यह थर्ड रोग को सीधा कर देंगे तो आपको ज्यादा बूर इस पेस नहीं मिलेगा और इसे फोल्ड रखेंगे तो काफी बढ़े सापको बड़े कंट्रोल इसी के साथ आपको इसमें अलग्जा वगरा इन बीड मिल जाता है एंड लेंड की पसिस्टेंट और भी काफी सर वीचे देखने को मिल जाएंगे इस कार में तो हैंडल कफी यूनिक आपको एंपर दिखता लेयाउट लेदर की बढ़िया से सीट्स एंड यह रह बैट के देखते क्या कुछ हैं पर रहने वाला है तो बैटने को सबस्क्राइब देखेंगे डैस्पोर्ट आपको लग्जरी प्रीमियम फिल आने वाला है तो अब आगे चलेंगे तब आपको दिखाएंगा उन गर के पूरा यहां पर आएंगे तो रियर पसंजर के लिए यहां पर एरबैक्स रहने वाले टोडल सेवन आरबैक्स आपको मिलेंगे स्टाव यहां पर रूप में काफी अच्छा साप पर मिलने वाला एक्रम कंफड़ेबल हो के बैठेंगे यहां पर बहुत मोड़े तो जाहिए बात है आप इधर को पसंजर वाली सीट को कुछ इस सब्सक्राइब काफी बड़े से देखने को मिल जाएगा इस कार में तो आई अब चलते कार के बाहर फिर बात करेंगे इसके इंजन स्पैक के बार में लाश्ट में प्राइसिंग फीचर्स के बार में तो यहां पर देखेंगे चाइड लॉक्स वगरा भी दियागा इनकी को मिल जाएंगे और चलते इसके फ्रेंड प्रोफाइल की तरफ एंड इंजन स्पैक की बात कर ले तो आपको इसमें 2000 का पैट्रोल इंजन ऑप्शन और यह जो आपसका देख रहे हैं यह इसका 2.2 लिटर एमहॉक डिजल इंजन ऑप्शन जिसमें आपको 220 की पावर एंड इसकार में अब चलते हैं इसकार के अंदर देखते हैं फ्रंट डावर सी की तरफ क्या कुछ हैं पर रहने वाला है हैं इनकेस आपको बैटरीय हो जाती तो यहां सब्सकों लॉक कर पाएंगे उसका भी आप्शन आपको दिया गया है नीचे आएंगे थोड़ा सा तूसरे पर देखिए सोनी के बढ़िया से आपको यहां पर ट्विटर्स भी देखने को मिलते हैं यहां पर बाड़ा स्पीकर सेंड डॉर में लाइट सब्सक्राइब हैं यहां पर आएंगे तो हिल डिसेंट कंट्रोल आइडेल शाच्टाप को बड़न ट्रैक्शन कंट्रोल इसका पर यहां पर ठीडियोत तो हाँ यह बैठते ऑपने लाइड फिच्टरप फीर देखने को मिलते हैं अपर सल्एप और यहांप टेखने कुगते तो जब भी आप इससे घुमने निकलेंगे ना तो बढ़िया बाहर निकल के पूरा व्यू आप देख सकते हैं इसकी सन्रूफ से एंड दो तीन लोग तो भाई आराम से निकल जाएंगे इतनी बड़ी सीधी जा रही है अभी आप आते हैं इसके क्लेश्टर की तरफ तो डैस लाइन कीप असिस्टेंट लेंड डिपार्चर वार्निंग एमर्जेंसी ब्रेकिंग अडार जैसे फीचर और काफ सी चीजे तो यहां पर देखेंगे और काफ से रहें को ड्राइविंग इन्फॉमेशन मिल जाती है और सेटिंग्स तो यहां से काफी सारी चीजे आप यहा हो जाएगी और इन्फॉमेशन यहां से आप जो भी चेक करना चेक कर सकते हैं यहां पर रेंज सेंसिंग वाइपर इदर आएंगे तो और यहां पर दिये गए इस इवेंट्स बड़ाइस सोनी के स्पीकर्स वगरा यहां पर निवाला लोगो इदर आएंगो तो यहां पर यहां पर यहां पर स्टेरिंग वील रहने वाला है अजिस्टमेंट की बात कर लें तो इस तरह कुछ आप इसको आगे पिछे टिल्ट कर पाएंगे अपने इसाप से और इसके बाद आप चलते इसके डैस्पोर की तरफ तो यहां पर आपको मिलने वाला लेदर टेस्ट तो यहां पर देखेंगे तो यह बार इसका नैविगेशन और 360 वी ऐसे में आपको देखने को मिलेगा यह यह आपको 12 स्पीकर मिलते 3D इस रहें का सांड सिस्टम आपको देखने को मिलेगा उपने पर नोटिफिकेशन और का अपको देखेंगे ऑपसंस मिल जाते हैं तो में देखेंगे तो इंजन इस्टाइब बढ़न यहां पर डूल जोन आपको ऑड़ोमेडिक क्लामिट कंट्रोल यहां पाइंगे तो हजालाइट का सुई सीट बिल्ट वादनिंग वाला एर बैक्स ऑन अफ करने गए सबस्टैस करें कि तबर देखने को मिलेगा । अमकूरी तरफित से क्लियर और के से से-भी लेखर नहAm见 देखेंस, इसको प्रेस करेंगे तो यहां पर ड्रै gefड Morse आपको दिक्लिट अमिल जाते हैं और तो यहां पर देखने को मिलते हैं काफी प्रेसर फीचर 6-speed manual gearbox यहां पर आएंगे तो कुछ दिखने वाला यह बड़े से लेदर टैच ग्लब बॉक्स की बात की जाएं तो यहां पर देखेंगे टैबलेट होल्डर काफी बड़े से स्पेस लाइट वगरा भी देखने को मिल जाती है एक यहां पर यहां पर सब्सक्राइब यहां पर आएंगे तो इसका संग्लास अब यहां पर आपको मिलने वाला इसमें वैंटी मिरर एंड लइडी लाइट के साथ आपको दिया जा रहा है यहां पर एक स्पिकर्स की रूप में संभूप को भी करते बंद तो आपको एकस फाइब से देखने को मिल जाएगा इस कार में तो संभूप अगर आपको लेनी आपको उसमें मिल जाती है जो कोई ग्लोबल एंक इसकार को दिये सेफ्टी के साथ बढ़िया लग्जरी पूरा इसका इंटियर तो अब चलते हम लोग कार के बाहर एंड इसी साथ अगर आपको इसका एक स्री या बेस विरेंट या कोई दूसरा वीडियो देखना है इसके किसी भी वरेंट के तो हमारे चैनल को विजिट करके आप देख सकते वह सारे वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगे तो अब बात करकर इसके प्राइसिंग इस टॉप एरेंट डीजल के तो यह आपको पढ़ने वाला 21,99,000 एक्षिरूम और आपको पच्छिस लाग पार्किंग सेंसर, स्पीड एलर सिस्टम, सीट बिल्ट वार्निंग, ट्रक्षिन कंट्रोल, टार पेशें मादिंग सिस्टम, लेक्ट्रोनिक इस्टेबल्टी कंट्रोल, 360 वी कैमरा, ओटोमेडिक हैड्लम, रेंसेंजिंग वाइफर, और फॉर देखने को मिल जाएंगे इ पार्किंग पार्किंग पार्किंग